आइए दोस्तों, आज इस वीडियो का जो है कि सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप उसे देख लें और उसके बाद इसको भी देख लें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहला
वीडियो। पहला सवाल है दोस्तों आज कि उद्योगों का वर्गीकरण किस प्रकार से किया जाता है। तो उद्योगों का वर्गीकरण करने के कई आधार हो सकते हैं, ठीक है। इसमें मुख्य रूप से जो आधार है वो पांच प्रकार के हैं। आपको बता दूं, सबसे पहले प्रयुक्त कच्चे माल के स्रोत के आधार पे, दूसरा प्रमुख भूमिका के आधार पे, ठीक है ना, और उसके बाद जो है तीसरा पूंजी निवेश के आधार पर, और चौथा है स्वामित्व के आधार पर, ओके। और फिर पांचवा जो आपको यहाँ मिलेगा, ऊपर होगा कहीं पांचवा भी होगा, बिल्कुल सही जवाब, कच्चे तथा तैयार माल की मात्रा व भार के आधार पर। तो इन पांच आधार पे हम उद्योगों का वर्गीकरण करते हैं। तो सबसे पहले जो आधार है वो है प्रयुक्त कच्चे माल के स्रोत के आधार पे, कि हमें कच्चा माल कहाँ से प्राप्त होता है, उस आधार पे हमने उद्योगों को दो भागों में, ठीक है, बांटा है। पहला है कृषि आधारित, दूसरा है खनिज आधारित। कृषि आधारित उद्योग दोस्त वे उद्योग होते हैं जो डायरेक्ट यानी कि सीधे तौर पर कृषि यानी खेती से अपना कच्चा माल प्राप्त करते हैं। उदाहरण के तौर पे अगर मैं आपको यहाँ पे गिनवाऊं तो सूती वस्त्र, ऊनी वस्त्र, पटसन, रेशम वस्त्र, रबड़, चीनी, चाय, कॉफ़ी, वनस्पति तेल, ये सब डायरेक्ट कृषि के कच्चे माल पर आधारित हैं, कृषि के कच्चे माल से ही चलते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें दूसरी तरफ खनिज आधारित उद्योगों की, तो खनिज आधारित उद्योग में आप देखेंगे जैसे लोहा, इस्पात, सीमेंट, एल्यूमिनियम, मशीन, औजार, पेट्रो रसायन उद्योग, ये सारे उद्योग ऐसे हैं जो खनिजों के आधार पर ही चलते हैं। यानी कि लोहा, लोहा अगर हमें प्राप्त करना है तो हमें खनिज चाहिए मैग्नेटाइट या हेमेटाइट, ओके। सीमेंट अगर बनाना है तो हमें जिप्सम चाहिए, एल्यूमिनियम बनाना है तो बॉक्साइट चाहिए। तो ये खनिज होते हैं जो डायरेक्ट ज़मीन से निकलते हैं, पृथ्वी की भूपर्पटी से निकलते हैं, ठीक है। पिछले चैप्टर में आपने इसके बारे में पढ़ ही लिया होगा। अब अगला जो आधार है वो प्रमुख आधारभूत उद्योग वे उद्योग होते हैं जिनके उत्पादन या कच्चे माल पर दूसरे उद्योग निर्भर हैं, जैसे लोहा, इस्पात, तांबा प्रगलन व एल्यूमिनियम प्रगलन उद्योग। क्योंकि लोहे से आप जानते हैं बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, जिसमें मशीनें हैं, पुल हैं और अन्य दूसरे प्रकार के जैसे गाड़ियाँ हो जाती है, जितनी भी हमारे वाहन होते हैं, चाहे वो ट्रक हो, बस हो, बाइक हो, सब लोहे से ही बनते हैं, है ना। और मशीनें भी लोहे से बनती हैं, कृषि के औजार भी लोहे से बनते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी। यानी ऐसे उद्योग जिनके आधार पे दूसरे उद्योग चलते हैं वो आधारभूत उद्योग कहलाते हैं, ठीक है। और वहीं दूसरी तरफ अगर उपभोक्ता उद्योग की बात करें तो आप जानते ही होंगे कि ऐसे उद्योग, उपभोक्ता उद्योग का मतलब है, उपभोक्ता मतलब कंज्यूमर होता है।
तो जो उत्पादन उपभोक्ताओं के सीधे उपयोग हेतु करते हैं, जैसे चीनी, दंतमंजन, कागज, पंखे, सिलाई मशीन आदि, ये सब जो है कि कोई ना कोई ग्राहक खरीदता है और उसका उपयोग करता है। तो इस स्तर पे जो है कि दो भागों में बांटा गया, यानी कि भूमिका के आधार पे, एक आधारभूत उद्योग और दूसरा उपभोक्ता उद्योग। याद रखिएगा। आइए अब तीसरे आधार की बात करते हैं। तो तीसरा आधार है पूंजी निवेश के आधार पे दोस्तों। तो पूंजी निवेश के आधार पे उद्योगों को दो भागों में बांटा गया है, एक तो लघु उद्योग और दूसरा बृहत उद्योग। ठीक है, नीचे कहीं दिया होगा लघु लघु उद्योग और बृहत उद्योग। इसमें आपको बता दूं कि लघु उद्योग में एक करोड़ तक, यानी एक करोड़ तक अगर कोई उद्योग, मतलब वार्षिक टर्नओवर उसका अगर एक करोड़ का है तो वो कहलाएगा लघु उद्योग। और एक करोड़ से अधिक है, जैसे देखिए अधिकतम निवेश एक करोड़ रुपए तक स्वीकार्य है वर्तमान में लघु उद्योग में, ठीक है। और वहीं पर अगर हम बात करेंगे बृहत उद्योग की, तो बृहत उद्योग में एक करोड़ से अधिक निवेश होता है। बस इतना ही फर्क है पूंजी के आधार पे। वहीं पर अगर बात करेंगे दोस्तों स्वामित्व के आधार पे, स्वामित्व का मतलब होता है कि उद्योग का मालिक कौन है, ठीक है। तो स्वामित्व के आधार पर अगर हम बात करें तो उद्योग तीन प्रकार के होते हैं, सार्वजनिक उद्योग, निजी क्षेत्र के उद्योग और संयुक्त। संयुक्त का मतलब होता है दोस्तों दोनों मिलकर जो कार्य करते हैं, कोई कोई उद्योग चलाते हैं। जैसे संयुक्त उद्योग में जैसे आप बात करेंगे, वे उद्योग जो राज्य सरकार और निजी क्षेत्र के संयुक्त प्रयास से चलाए जाते हैं, जैसे इंडियन ऑयल लिमिटेड, ठीक है, I O I L oil India limited, ठीक है, यानी कि ऑयल इंडिया लिमिटेड एक ऐसा संयुक्त उपक्रम है जो सरकार और प्राइवेट दोनों मिलकर चलाती हैं कंपनियां। और अगर हम बात करें ऊपर दो जो क्षेत्र हैं, जैसे सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां, यानी कि स्वामित्व के आधार पे, सार्वजनिक का मतलब दोस्तों सरकारी होता है, इस बात को ध्यान रखें, ठीक है ना। जैसे देखिए भेल कंपनी जो है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, यहाँ से पढ़ लीजिएगा, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, और सेल यानी कि steel authority of India limited, तो ये दो ऐसी कंपनियां हैं जो सरकार के अधीन है, यानी कि पूर्ण रूप से सरकार इसको चलाती है। वहीं दूसरी तरफ निजी क्षेत्र के उद्योग जिनका एक व्यक्ति एक व्यक्ति या फिर एक से अधिक व्यक्तियों का स्वामित्व होता है, ठीक है ना। आई बात समझ में, जैसे TISCO Bajaj auto limited, TISCO Bajaj auto limited, Dabur, ठीक है, हिंदुस्तान यूनिलीवर, ये सब ऐसी कंपनियां हैं जिस पर एक या एक से अधिक लोग मिलकर कार्य कर रहे हैं और इसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं है। तो अब आपने देखा कि स्वामित्व के आधार पर तीन प्रकार के आपकी जो है कि उद्योगों का वर्गीकरण हो गया। आइए अब पांचवें आधार पर, अच्छा सॉरी एक और था सहकारी उद्योग, क्षमा चाहते हैं, चौथा टाइप है सहकारी उद्योग दोस्तों। अब सहकारी उद्योग भी देखिए समझ लीजिए, इसमें क्या होता है कि कई लोग मिलकर, सहकारी उद्योग में कई लोग मिलकर, ठीक है, कोई उद्योग खड़ा करते हैं। और एक बात ध्यान रखना है, इसमें सभी लोगों का लाभ होता है, यानी कि इसमें सभी लोग मिलकर पूंजी लगाते हैं और मिलकर कार्य करते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है दोस्तों देश में अमूल दूध।
आपको ध्यान रखना होगा कि अमूल दूध किसी एक व्यक्ति की कंपनी नहीं है और इसमें मालिक भी कोई एक व्यक्ति या एक से अधिक व्यक्ति नहीं है, बल्कि इसमें सबका मिला जुला योगदान होता है। ये एक समिति बनती है और उस समिति के द्वारा, ठीक है, उस समिति के द्वारा सारा कार्य किया जाता है। तो सहकारी समिति का यही मुख्य लक्ष्य होता है कि सभी को एक साथ लेकर आगे चलना है। जैसे देखिए, जिनका स्वामित्व तो कच्चे माल की पूर्ति करने वाले उत्पादकों, श्रमिकों दोनों के हाथों में होता है। संसाधनों का कोष संयुक्त होता है तथा लाभ हानि का विभाजन भी अनुपातिक होता है। जैसे महाराष्ट्र के चीनी उद्योग, केरल के नारियल पर आधारित उद्योग और गुजरात का अमूल उद्योग, अमूल दूध का उद्योग, ठीक है ना। ये सब सहकारी समिति, सहकारी उद्योग है दोस्तों, ठीक है। इसको समझने की ज़रूरत है कि जो बना रहा है और जो लेबर काम कर रहा है, ठीक है, दोनों ही सहकारी उद्योग में मालिक होते हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण आपके सामने अगर मैं रखूं तो मुंबई के जो डिब्बा वाला, डिब्बा वाले डिलीवरी वाले डिलीवरी बॉय होते हैं ना, तो उनमें जितने भी डिब्बे वाले हैं, आपने सुना होगा कि उनका एक मिनट टिफिन लेट नहीं होता किसी भी ऑफिस में जो ले जाते हैं। तो कैसे हैं, उनमें सब मालिक है, यानी कि उस सहकारी समिति के द्वारा कार्य हो रहा है, इसीलिए क्योंकि सब मालिक है इसलिए सब दम लगा के कार्य करते हैं। तो ये तो हो गया आपका चौथा टाइप। अब पांचवा टाइप बात करते हैं कच्चे और तैयार माल के भार के आधार पे, मात्रा और भार के आधार पे। तो इसमें दो प्रकार के हो गए, सिंपल सी बात है, एक भारी उद्योग, एक हल्के उद्योग। तो दोस्तों भारी उद्योग वो होते हैं जिनके जो उत्पाद या फिर जो कच्चा माल है बहुत भारी होते हैं और एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए बहुत ज़्यादा परिवहन पे खर्च करना पड़ता है उनमें, लोहा और इस्पात उद्योग। वहीं हल्के उद्योग में आप समझ गए होंगे कि कम भार वाले कच्चे माल का प्रयोग कर हल्के तैयार माल का उत्पादन करते हैं, जैसे विद्युतीय उद्योग, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे हल्के उद्योग। तो दोस्तों ये तो हुए उद्योगों का वर्गीकरण, ठीक है ना। अब क्रियाकलाप यहाँ पे दे रखा है, उसको समझने की कोशिश करते हैं, इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। अब क्रियाकलाप क्या है कि कच्चा माल और तैयार माल की मात्रा और भार के आधार पर निम्न दो वर्गों में विभाजित करें, यानी कच्चे माल के आधार पर और तैयार माल की मात्रा और भार के आधार पर, ठीक है। अब देखिए तेल कौन सा उद्योग हुआ, कृषि आधारित उद्योग। बुनने की सलाई ये कौन सा हुआ, हल्का, क्योंकि औजार है तो तैयार माल में हल्का, हल्के उद्योग में आ गए। पीतल के बर्तन भारी उद्योग में, फ्यूज तार हल्के उद्योग में, घड़ियाँ हल्के उद्योग में, सिलाई मशीन भारी उद्योग में, पोत निर्माण भारी उद्योग में, विद्युत बल्ब भारी उद्योग में, पेंट के ब्रश भारी उद्योग में, मोटर गाड़ी भारी उद्योग में। सिर्फ तेल ही ऐसा जो डायरेक्ट कृषि से आधारित था, इसलिए इसका इस तरह से वर्गीकरण हम कर सकते हैं, ठीक है। आइए बात करते हैं कृषि आधारित उद्योगों की विस्तार से। अभी आपने शॉर्ट में पढ़ा था कि कृषि आधारित उद्योग कौन-कौन से होते हैं। तो भाई कृषि आधारित उद्योग आपने देखे थे कि सूती वस्त्र, पटसन, रेशम, ऊनी वस्त्र, चीनी, वनस्पति तेल और भी कई प्रकार के उद्योग हैं। ये सब कृषि आधारित उद्योग हैं। ओके, तो सबसे पहले बात करेंगे वस्त्र उद्योग की। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में आप जानते हैं कि वस्त्र उद्योग का बहुत बड़ा योगदान है, लगभग 14% हिस्सेदारी है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में इसकी, यानी विनिर्माण क्षेत्र में कपड़ों का ही 14% हिस्सा है। बताइए तो कितना, मतलब कितना ज़्यादा ये अर्थव्यवस्था में योगदान दे रहा है।
ठीक है, तो वस्त्र उद्योग बहुत मायने रखता है। सूती वस्त्र उद्योग इसमें हो गया। तो आप जानते हैं सूती वस्त्र उद्योग में क्या होता है, पहले कताई होता है, पहले सबसे पहले धागा कताई होगा, फिर हथकरघा से बुनाई होगा, फिर जो है कपड़ा बनेगा, उसके बाद परिधान बनेगा। परिधान को समझने की ज़रूरत है दोस्तों। परिधान मतलब जो डिजाइनर कपड़े होते हैं ना, उसको परिधान कहते हैं। आइए ज़रा इसको समझते हैं। तो देखिए, रेशा यानी रेशा उत्पादन सबसे पहले होता है। कपड़ा उत्पादन की पूरी प्रक्रिया के बारे में हम अब वो चर्चा कर रहे हैं। रेशा उत्पादन, तो रेशा उत्पादन आप जानते हैं कि सबसे पहले कपास होता है खेत में, कपास से रेशा निकलता है, कच्चा रेशा। उस कच्चे रेशे की धुनाई कताई की जाती है, धुन दिया जाता है उसको ढंग से, ताकि उसका सूत बनाया जा सके, धागा बनाया जा सके। ठीक है, तो सूत बन गया, धागा बन गया, धुनाई कताई प्रोसेस का नाम है। उसके बाद उस उस धुनाई कताई होने के बाद उस धागे का बुनाई होगी। बुनाई होगी तो दोस्तों आपको पता है कोई भी कपड़ा अगर बनाया जाता है तो ऐसे बुनाई होती है, एक सीधी लाइन होती है धागे की और एक ऐसे एक बड़ी लाइन होती है धागे की। और इस प्रकार से क्या होता है, पास पास जब ये लाइनें होती हैं, जब धागे होते हैं तो ये कपड़ा बन जाता है, है ना, समझ गए होंगे आप। तो बुनाई के बाद कपड़ा बन जाता है और कपड़ा प्लेन कपड़ा है और कुछ नहीं है। उसके बाद इसका रंगाई व परिष्करण होगा, यानी सूत का भाई सारे कपड़े तो वाइट बनेंगे, अब उसकी रंगाई व परिष्करण होगा, यानी कि रंगाई करेंगे, प्रोसेस करेंगे उसको, अलग अलग डिजाइन बनाएंगे उस पर, ठीक है, और वो अभी भी कपड़ा ही है। अब जब ये परिष्करण और रंग, देखिए रंगाई हो गई, उसके बाद परिष्करण का मतलब है कि अब इसको कुछ ना कुछ किया जाएगा, भेजा जाएगा इधर उधर फैक्ट्रियों में या फिर और दुकानों पर, डीलरों के पास। उसके बाद वो वस्त्र बन गया। क्या बन गया? वस्त्र। तो जब ये रंगाई और परिष्करण हो जाता है, फिर टेलर के द्वारा फैक्ट्रियों में कपड़े की सिलाई की जाती है और डिजाइनर कपड़े बनाए जाते हैं। महिलाओं के लिए, पुरुषों के लिए, बच्चों के लिए अलग अलग प्रकार के जो डिज़ाइन निकलते हैं, स्टाइल वाले कपड़े, वो सब वस्त्र विनिर्माण में आते हैं, वो सब गारमेंट में आएंगे। ठीक है, कब? जब परिष्करण और रंगाई हो जाएगी कपड़े की, फिर फैक्ट्रियों में उसका विनिर्माण होगा या टेलर के घर पे विनिर्माण, टेलर की दुकान पे विनिर्माण होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो है कि सूती वस्त्र कार्य करता है। आइए बात करते हैं कि सूती वस्त्र उद्योग कहाँ कहाँ पे जो है कि स्थापित है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि सूती वस्त्र उद्योग मुख्य रूप से, ठीक है, महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु के क्षेत्रों पर, ठीक है, मुख्य रूप से देखिए यहाँ दे रखा है। यद्यपि कताई कार्य महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु में केंद्रित है, ठीक है, आप जानते होंगे सूरत में बहुत सस्ते कपड़े मिलते हैं, आपने सुना भी होगा, वो गुजरात का क्षेत्र है। ओके, तो कताई तो यहाँ होती है, लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है कि सूती, रेशम, जरी, कसादी, कताई आदि बुनाई परंपरागत कौशल डिजाइन के लिए, ठीक है, इन क्षेत्रों में तो कार्य होता ही होता है, साथ में पूरे देश में कार्य होता है। कताई मुख्य रूप से इन तीन राज्यों में होती है, लेकिन जो कार्य है बनाने का, डिजाइन, ये सारी चीज़ें हैं क्या, यानी रेशम, सूती रेशम, जरी, कसा, कासीदारी, कढ़ाई, प्रिंटिंग, ये सब जो है कि पूरे देश में होता है, सिर्फ कपड़ा इन तीन राज्यों में मुख्य रूप से बनाया जाता है। ओके, उसके बाद आपको बता दूं कि जितनी कताई हमारे यहाँ पे होती है देश में, जितनी कताई हमारे यहाँ पर सूती वस्त्र की होती है, सूते धागे की, उतनी कताई का उपयोग हम नहीं कर पाते हैं और इसीलिए हम जापान जैसे विकसित देशों को कताई का बहुत सारा धागा बेच देते हैं। और वो विकसित देश, सिर्फ जापान की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे जितने विकसित देश हैं सबके लिए, जैसे अमेरिका, इंग्लैंड, रूस, फ्रांस, पूर्वी यूरोपीय देश, नेपाल, सिंगापुर, श्रीलंका, अफ्रीका, इन देशों को हम सूत निर्यात कर देते हैं, ठीक है ना। आई बात समझ में? यानी हम बेच देते हैं और ये आयातक हैं सारे के सारे। और उसके बाद क्या होता है कि यही देश अपनी टेक्नोलॉजी का, प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करके, ठीक है, विश्व स्तर पे उन्हीं से कपड़ा बनाकर बेचते हैं मार्केट में और अच्छे पैसे, अच्छा मुनाफा कमाते हैं, ठीक है ना। तो ये काफ़ी जटिल प्रक्रिया है, इसे इतना आसान मत समझिएगा, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर एक अंदाज़ा लगाने के लिए दिया गया है, आपको ज़रा दिखाता हूँ। देखिए एक उदाहरण के तौर पे बताया गया है कि पचासी रुपये का प्रति किलोग्राम खरीदा जाता है धागा, यानी एक किलो धागा पचासी रुपये का खरीदा जाता है और जब वो पेंट बन के मार्केट में आता है तो वही आठ सौ रुपये का हो जाता है। यानी एक किलो धागे की अगर पेंट बनाई जाए, पतलून बनाई जाए, तो मार्केट में आते आते वो आठ सौ, नौ सौ गुने से भी ज़्यादा जो है बढ़ जाता है, यानी कि ठीक है दस, दस गुने से भी ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है, लगभग आठ नौ, नौ दस गुने के अनुसार। जैसे कि देखिए पचासी रुपये या आठ सौ रुपये, तो लगभग नौ गुने के आसपास जो है वृद्धि हो जाती है उसके दाम में। तो इतना जटिल प्रक्रिया है कि कई कई चरणों से गुजरना पड़ता है। जैसे देखिए यहाँ पे चरण बताएं कि रेशे से धागा बनाना, धागे से कपड़ा बनाना, कपड़े से परिधान बनाना और फिर परिधान से नए नए डिजाइनर परिधान बनाना, ठीक है। तो चलिए आपको जो है कि सूती वस्त्र उद्योग के बारे में काफ़ी कुछ पता चल गया। आइए अब ज़रा प्रकाश डालते हैं मैप पर और देखते हैं कि मैप में सूती वस्त्र और ऊनी वस्त्र उद्योग और रेशम का जो वस्त्र उद्योग है वो कहाँ कहाँ पे प्रचलित है और कहाँ ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो आप दोस्तों जानते होंगे, यहाँ पे एक बार ज़रा मैप को ये समझ लीजिए ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। ये सूती वस्त्र और ऊनी वस्त्र और रेशम, देखिए रेड वाला है ऊनी वस्त्र, ब्लैक वाला है सूती वस्त्र और रेशम है, ठीक है, ये डॉट दिया हुआ है बीच में। तो चलिए देखते हैं, अब रेड और डॉट देखिए गोल वाला। अब देखिए ध्यान से देख लीजिए, याद कर लीजिएगा, लाल वाला ऊनी वस्त्र है। तो ऊनी वस्त्र कहाँ कहाँ है देखिए, पानीपत, गुरुग्राम, लुधियाना, अमृतसर, श्रीनगर, ये दोनों याद कर लीजिए। लुधियाना, अमृतसर ऊनी ये ऊनी वस्त्रों के लिए बहुत फेमस है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। शाहजहाँपुर, कानपुर, वाराणसी, वाराणसी दोस्तों दोनों के लिए है। आपने सुना होगा कि बनारस में रेशम की साड़ी बनती है, है ना। तो देखिए रेशम का, रेशम उद्योग दिखा रखा है। तो रेशम उद्योग जो है कि बाकरा, मुर्शिदाबाद, वाराणसी, ठीक है, यहाँ पे रेशम उद्योग बहुत प्रचलित है और रेशम के कपड़े यहीं बनते हैं मुख्य रूप से, ठीक है। दक्षिण में चलते हैं तो दक्षिण में बंगलुरु, कोलार, मैसूर, इन तीन जगहों पे रेशम उद्योग काफ़ी प्रचलित है। बाकी आप कोई भी जो मुख्य मुख्य शहर है ना वो लिख दीजिएगा, सूती वस्त्र में आ जाएंगे। गुजरात में चले जाइएगा, सूरत, बड़ोदरा, राजकोट, पोरबंदर, अहमदाबाद, गुजरात का लिख दीजिएगा, ठीक है। सूती वस्त्र गुजरात, महाराष्ट्र, जैसे देखिए महाराष्ट्र में नहीं सारे सूती वस्त्र उद्योग, वर्धा में भी इधर महाराष्ट्र का ही भाग है, और पश्चिम बंगाल में आ जाइएगा बस, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा सूती वस्त्र उद्योग। तो दोस्तों अब जो है कि अगली वीडियो आपको थोड़ी देर बाद मिलेगी, तब तक के लिए हम थोड़ा लंच वंच कर लें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और अपने दोस्तों को भी दे दें ताकि उनका जो कल एग्जाम है उसमें उनकी थोड़ी हेल्प मिल जाए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।